हेलो गाइस, चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं, और उसके पहले I hope आपने होमवर्क किया है बेटा। ज्योमेट्री में इट is really important आप हर एक क्वेश्चन ढंग से सॉल्व करें, कोई क्वेरी है तो आप मुझसे पूछते रहे, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने होमवर्क किया है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं बेटा, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स के बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। बेटा पहले तो आप लोगों को पता होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं। जब दो लाइनें इंटरसेक्ट होती है तो उनके आमने सामने वाले जो एंगल्स होते हैं उन्हें वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बोलते हैं। तो मतलब क्या, मतलब मान लो एक ये लाइन थी मेरी और एक ये लाइन थी, ठीक है। मान लो ये ए बी है, ये सी डी है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ओ है, ठीक है। तो बेटा ये एंगल और ये एंगल को हम लोग बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, जो दोनों इक्वल होते हैं। और वैसे ही हम लोग ये एंगल और ये एंगल को भी बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, जो दोनों के दोनों इक्वल होते हैं। तो बेटा देखो, अब हम लोग ये जो थ्योरम है वर्टिकली अपोजिट एंगल का, ये हम लोग प्रूफ करने वाले हैं कि एंगल ए ओ डी और एंगल बी ओ सी इक्वल है, और वैसे ही एंगल ए ओ सी और एंगल बी ओ डी भी इक्वल है। बट वो कैसे प्रूफ करेंगे दिखाता हूँ बच्चा लोगों को मैं आप लोगों को, एक सेकेंड। चलिए, मैंने अभी के लिए पहले तो मेरे को गिवन टू प्रूफ लिखना पड़ता है, गिवन टू प्रूफ सोल्यूशन। बेटा मुझे कुछ गिवन है नहीं तो मुझे डायरेक्टली टू प्रूफ पता है। टू प्रूफ क्या है मेरा, पहला है angle A O D equals to angle B O C करना है, दूसरा है angle A O C equals to angle B O D. ये दो चीज़ें मुझे प्रूफ करनी है, ठीक है। तब देखिए सोल्यूशन देखिए बच्चा लोग, इसका सोल्यूशन के पहले मैंने मान लिया कि मेरा ये वाला एंगल कुछ, अ, डब्ल्यू है, ये वाला एंगल कुछ एक्स है, ये वाला एंगल कुछ वाई है, और ये वाला एंगल मेरा कुछ जेड है। तो ऐसा क्यों बेटा, मेरे को ना इतने बड़े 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 नाम लिखना पसंद नहीं आता कंटिन्यूसली, इसलिए मैं ऐसा लिख लेता हूँ हमेशा, ठीक है। अब देखो मेरा क्या angle A O D plus angle A O C equals to one eighty degree होने वाला है। सर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल 180 डिग्री होने वाला है क्या सर? क्यों? रीज़न लिखना पड़ता है हर चीज़ का, लीनियर पेयर एक्सियम के कारण। हाँ सर, तो उसके कारण ए ओ डी मतलब डब्ल्यू था और ए ओ सी मतलब मेरा एक्स था, तो ये इक्वल टू 180 डिग्री होगा। इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 मार्क कर दिया, ठीक है। अब वैसे देखो ए ओ बी भी मेरी एक स्ट्रेट लाइन है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी तो मेरा सम 180 देने वाला है। हाँ सर, तो देखिए angle A O C plus angle B O C भी मेरा 180 डिग्री होगा। क्यों सर? वही लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, ठीक है। अब देखो ए ओ सी की वैल्यू कितनी है मेरी, एक्स है, और बी ओ सी की वैल्यू मेरी वाई है, तो ये इक्वल टू 180 डिग्री होना चाहिए मेरा, ठीक है। अब देखिए बेटा, अब मेरा ये भी 180 डिग्री के बराबर है, ये भी 180 डिग्री के बराबर है, ये इक्वेशन नंबर 2।
तो देखिए फ्रॉम वन एंड टू मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ कि ये और ये इक्वल हो गए। देखो मेरे मार्क्स मान लीजिए कोई ए पर्सन के मार्क्स के बराबर है, आपके मार्क्स भी ए पर्सन के मार्क्स के बराबर है, मतलब हम दोनों के मार्क्स इक्वल हुए ना, तो वही चीज़ बेटा देखो फ्रॉम वन एंड टू क्या आ गया मेरा, W plus X is equal to X plus Y आ गया, ये एक्स एक्स कट गया, मतलब W is equal to Y आ गया। अगर एंगल डब्ल्यू और एंगल वाई इक्वल है मतलब ए ओ डी और बी ओ सी इक्वल है, तो angle A O D equal to angle B O C है बेटा मेरा। देखिए डब्ल्यू वाला एंगल मेरा ये था ए ओ डी वाला, और वाई वाला मेरा ये था बी ओ सी वाला। तो देखिए फर्स्ट वाला तो मेरा प्रूफ हो गया। अब सेकंड वाला भी सेम पैटर्न पे अपन प्रूफ करेंगे, अपन ये प्लस ये इक्वल टू वन एटी बताएंगे और फिर ये प्लस ये इक्वल टू वन एटी बता देंगे। तब देखिए अब मैंने वापस से शुरू कर रहा हूँ नीचे कि सर देखो A O D plus A O C one eighty degree है, angle A O D plus angle A O C equal to one eighty degree है। Same reason sir, linear pair axiom, ठीक है। अब बेटा देखो ए ओ डी की वैल्यू डब्ल्यू है, इसकी क्या है, आ, एक्स है, तो देखिए W plus X equal to one eighty degree, ये थर्ड इक्वेशन। ये वैसे मैं पहले प्रूफ कर चुका था फर्स्ट इक्वेशन में, बट मैं वापस से लिख रहा हूँ तो मेरे को ऊपर ऊपर जाना था, इसके लिए मैंने कर लिया। अब देखो A O D plus B O D भी तो वन एट्टी डिग्री होने वाला है मेरा, ठीक है सर, तो लिख देता हूँ मैं। अब A O D plus angle B O D भी तो वन एट्टी डिग्री होने वाला है। सेम रीजन बेटा ये वाला है, लीनियर पेयर एक्सियम, आपको लिखना पड़ेगा, मेरे को आलस आ रहा था इसलिए मैंने ऐसा लिख दिया, ठीक है। अब ए ओ डी कितना है डब्ल्यू और बी ओ डी कितना है जेड, तो W plus Z equals to one eighty. अब देखिए ये दोनों चीज़ें भी वन एट्टी के बराबर आई है मेरी, तो थ्री एंड फोर के कारण मेरा क्या हो गया है, W plus X is equals to W plus Z, W W कटा मतलब X is equals to Z आ गया। अब देखो एक्स की वैल्यू कितनी है बेटा मेरी, ए ओ सी, और उसकी कितनी है बी ओ डी है, ठीक है सर। देखिए which implies A O C equals to B O D. देखिए ये तो मेरा सेकंड वाला था, A O C equals to B O D, हो गया ये भी प्रूफ। तो बेटा इसके चलो एक आखिरी में अपना लिख लेते हैं हेंस प्रूफ्ड, जिसको मैं एच पी लिखता हूँ। हो गया मेरा प्रूफ पूरा है। देखिए बेटा आप लोगों को एक चीज़ मैं समझा दूं, बेटा आप लोगों को हमेशा पूरा पूरा प्रूफ करना नहीं है, ये थ्योरम था कि वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, कि आपको उसे थ्योरम को प्रूफ करना, तो ये वाला मैंने आपको थ्योरम प्रूफ करके दिखाया। आपको कभी भी अगर कोई थ्योरम प्रूफ करना नहीं बोला तो आप डायरेक्ट थ्योरम को यूज कर सकते हो, बट क्लियरली बोल दिया कि prove that vertically opposite angles are equal, तो फिर थ्योरम को प्रूफ करोगे। थ्योरम को कैसे प्रूफ करोगे बेटा, मैंने एक्स वाई जेड डब्ल्यू माना है, आपको नहीं मानना है बिना माने करो, मुझे हमेशा अच्छा लगता है। और बेटा एक चीज़ और, मैं एंगल्स को ना एंगल वन, एंगल टू, एंगल थ्री नहीं लिखना चाहता हूँ कभी भी। मुझे डिग्री और ये वन टू थ्री फोर देख देख के ना कंफ्यूजन शुरू होता है कि वन डिग्री है या एंगल वन है, इसलिए मैं अल्फाबेट मानता हूँ, X Y Z W A B C D ऐसा कुछ मानने वाला हूँ, ठीक है। तो देखो बेसिकली एक बार इसको थोड़ा सा अच्छे से करता हूँ मैं, रुकिए।
ये वाला एंगल मेरा जेड है और वो बीच वाला अल्फ़ाबेट जो था वो मेरा ये, ये वाला पॉइंट मेरा ओ है, ठीक है ना। हाँ, अब देखिए मैंने बेसिकली क्या किया था, मैंने ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल इक्वल्स टू 180 बताया लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, और फिर ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल इक्वल्स टू 180 बताया लीनियर पेयर एक्सियम के कारण। तो उसके कारण क्या हो गया, W plus X is equals to X plus Y, दोनों 180 के बराबर थे, तो उसके कारण से डब्ल्यू और वाई मेरे इक्वल आ गए थे। जैसे वो हुआ मेरा पहला वाला ये प्रूफ हो गया था, फिर ये भी तो वर्टिकली अपोजिट है तो इसको भी दिखाना था मुझे, तो वो कैसे दिखाया मैंने, ये W plus X 180 और वैसे ही W plus Z भी 180, तो उसके कारण से एक्स और जेड दोनों इक्वल आ गए थे। जैसे वो इक्वल आए मतलब मेरा ये वाला भी इक्वल हो गया था, ठीक है। तो ये चीज़ बेटा मैंने आपको प्रॉपरली ज्योमेट्री में जैसे लिखा जाता है वैसा लिख के आपको दिया हुआ है। तो आप लोगों से क्या रिक्वेस्ट है बच्चा लोग, इसको प्लीज़ एक बार पॉज करो अच्छे से और इसको ढंग से सॉल्व कर लो, ठीक है ना। खुद से ही करने की कोशिश करो बेटा तो अच्छा रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बेटा पहले एक क्वेश्चन देख लो, पढ़ लो क्वेश्चन को, मैं आपको समझा देता हूँ, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना, जम जाएगा, इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है। बेटा in the given figure P Q and R S intersect at O, ठीक है, पी क्यू आर एस दो स्ट्रेट लाइन से इंटरसेक्ट करिए ओ पे। If angle P O R is equal to 30 degree, आपको खुद का डायग्राम बनाना पड़ेगा, आपको खुद का जैसे डायग्राम आ जाए अपने मन से कर सकते हो इसको। हाँ ठीक है सर, ये 30 डिग्री है, आपको बचे हुए एंगल्स ढूंढना है। तो बेटा आपको पहले गिवन में लिखना पड़ेगा, मैं आपको गिवन और टू फाइंड या टू प्रूफ जो भी रहेगा बता देता हूँ। देखिए गिवन क्या है मेरा, angle P O R 30 degree मुझे गिवन है। मुझे तीन चीज़ें ढूंढनी है, टू फाइंड है, टू प्रूफ नहीं है। एक तो ये वाला एंगल यानी एंगल आर ओ क्यू, फिर ये वाला एंगल मतलब एंगल क्यू ओ एस, और तीसरा वाला एंगल पी ओ एस ढूंढना है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे खुद से आ जाएगा। क्या सर ये 30 तो ये सामने वाला भी 30, ये निकल गया, ये और ये लीनियर पेयर से निकाल लूँगा, तो जैसे मेरा ये वाला एंगल निकल गया सामने वाला वर्टिकली अपोजिट हो जाएगा। एक बार पॉज करके खुद से ट्राई करो, फिर मैं आपको करके दिखाता हूँ और साथ में बताता भी हूँ कि कैसे लिखना है। हर स्टेप पे आपको रीजन देना पड़ेगा कि आपने ये कैसे और क्यों लाया है, ठीक है। तो ये किया मैंने पॉज, एक बार फट से एक बार इस चीज़ को कर लो सॉल्व। चलो सोल्यूशन देखिए बच्चा लोग आप लोग अभी, ठीक है, मेरे पीछे छुप के था। मैंने लिखा angle R O P plus angle P O S equals to 180 degree होने वाला है, मतलब ये एंगल प्लस ये एंगल मेरा 180 डिग्री होने वाला है। क्यों, वो रीज़न लिखना पड़ेगा, लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, ठीक है सर। आर ओ पी का वैल्यू मुझे पता है कितना है, P O R R O P same होता है, plus angle P O S equals to 180 degree implies angle P O S की वैल्यू 150 डिग्री आ चुकी है, ठीक है। तो मुझे ये वाला एंगल मिल चुका है, कितना है बेटा ये 150 डिग्री है। फिर देखिए मैंने लिख दिया एंगल आर ओ पी और वो सामने वाला वर्टिकली अपोजिट एंगल्स होगा, वो चीज़ मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। Angle R O P equals to angle S O Q, Q sir vertically अपोजिट एंगल के कारण, ठीक है सर। तो implies angle S O Q की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी डिग्री हो जाएगी। मुझे दूसरा एंगल भी मिल गया है, तो ये वाला तो सिंपल सा था बेटा, तीसरा वाला भी वैसे ही सिंपल सा है, ये थर्टी डिग्री हो गया मेरा। अब देखिए क्या मेरा ये एंगल और ये सामने वाला एंगल इक्वल होगा वर्टिकली अपोजिट के कारण, तो वो चीज़ मैं लिखने वाला हूँ अभी। क्या लिखा मैंने कि sir angle P O S is equals to angle R O Q, R Q नहीं आर ओ क्यू, वही बेटा vertically opposite angles, opposite angles, तो which implies angle R O Q की वैल्यू वन फिफ्टी डिग्री, ये भी हो गई। तीनों के तीनों बचे हुए एंगल्स होते वो मैंने ढूंढ दिया, सिंपल था ना। बट देखो अभी तो आपको क्वेश्चन के साथ में हम लोग सिर्फ लिखना सिखा रहे हैं कि हमें क्वेश्चन को सॉल्व करते समय कैसे लिखना है जिससे हमें पूरे मार्क मिले। तो आपको स्टार्टिंग में बताता था, ज्योमेट्री में कई बार होता है आपका आंसर सही होता है बट मार्क्स कट जाते हैं, तो वैसा ना हो इसके लिए, ठीक है। यहाँ पे इसको कर लो पॉज और इसको भी कर लो एक बार खुद से सॉल्व। चलिए अब, अब बढ़ते हैं अपन लोग थोड़ा सा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिंपल सा है बच्चा, आपको एक क्वेश्चन जो दिया हुआ है, I would suggest पहले क्वेश्चन बना लीजिए, लिख लीजिए आप लोग, आप लोग, ठीक है। और फिर मैं एक बार जस्ट छोटा सा हिंट दे रहा हूँ, आप लोगों को एंगल का रेशियो दिया गया है, कौन से दो एंगल का, पी ओ आर मतलब ये वाला एंगल और आर ओ क्यू मतलब ये वाले एंगल का, ये है फाइव इस टू सेवन, मतलब फाइव एक्स और ये सेवन एक्स मान लेना। दोनों एंगल्स का सम वन एट्टी होगा लीनियर पेयर के कारण, दोनों एंगल्स मिल जाएंगे, बचे हुए एंगल फटाफट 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 ढूंढ लेना, ठीक है ना। चलो एक बार इसको पॉज करके क्वेश्चन लिखो और गिवन याद से लिखना है, अगर कुछ गिवन है तो हाँ गिवन है, टू फाइंड या टू प्रूफ आपको लिखना है, आपको चारों एंगल्स ढूंढने हैं, टू फाइंड में चार चीज़ें रहेगी और सोल्यूशन करके सॉल्व करना है, ठीक है। तो पॉज करो बेटा इसको और एक बार ट्राई कर लो। चलिए आप लोग करते सॉल्व। नहीं, गिवन क्या है मेरे को, गिवन है angle P O R is to angle R O Q is equal to five is to seven है, ठीक है। टू फाइंड क्या क्या है, चार एंगल मुझे ढूंढना है, एक एंगल है एंगल पी ओ आर, दूसरा है एंगल आर ओ क्यू, तीसरा है एंगल एस ओ क्यू, चौथा है एंगल पी ओ एस, ठीक है। ये चीज़ें मुझे ढूंढी है। अब सोल्यूशन देखिए, मेरे को पता है angle P O R is to angle R O Q की वैल्यू फाइव इस टू सेवन है। अगर आपको ये भी पता है ना तो उसको आप लिखो ब्रैकेट में कि ये तो मुझे गिवन है, तो इम्प्लाइज मेरा एंगल पी ओ आर को मैंने कुछ फाइव एक्स मान लिया और एंगल आर ओ क्यू को मैंने कुछ सेवन एक्स मान लिया, ठीक है। अब देखिए, अब ये five is to seven ratio चल रहा है, अब angle P O R plus angle R O Q की वैल्यू वन एट्टी डिग्री होगी। क्यों सर? बेटा आजू बाजू वाला एंगल है ना, पी ओ आर और R O Q straight line के ऊपर लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, लीनियर पेयर एक्सियम, ठीक है सर। अब आगे देखो, five x plus seven x equals to one eighty degree, तो twelve x equals to one eighty degree, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई बेटा मेरी, वन एट्टी बाई ट्वेल्व यानी फिफ्टीन डिग्रीज हो गई है मेरी, ठीक है। अब एक्स फिफ्टीन हो गया तो implies angle P O R कितना हो जाएगा, five into fifteen is equal to seventy five degrees हो जाएगा, और angle R O Q seven into fifteen मतलब एक सौ पाँच डिग्री हो जाएगा। तो देखिए ये दो तो मैं निकाल दिए। बेटा मैं क्या करता हूँ ना, हमेशा मेरी आदत रही है हमेशा से, कुछ मिल जाता है ना तो मैं यहाँ पे डायग्राम में मार्क कर लेता हूँ। देखिए पी ओ आर मेरा सेवेंटी फाइव डिग्री हो गया था, और ये वाला एंगल मेरा कितना हो गया, एक सौ पाँच डिग्री हो गया है, ठीक है। अब देखिए अब तो मेरे लिए पी ओ आर और एस ओ क्यू इक्वल है ही, मैं लिख दिया sir angle P O R equals to angle S O Q, क्यों sir, vertically opposite angles, opposite angles. बेटा मैंने देखा है बच्चों को वर्टिकली अपोजिट एंगल को वी ओ ए लिखते हुए, कोशिश है कि मत लिखा करिए बेटा please. Implies angle S O Q की वैल्यू भी सेवेंटी फाइव डिग्रीज हो जाएगी मेरी। वैसे एंगल एक और कौन सा था, देखो सेवेंटी फाइव डिग्रीज ये वाली हो गई है। अब एस ओ पी और आर ओ क्यू इक्वल हो जाएंगे, angle S O P equal to angle R O Q हो जाएंगे। सेम रीजन बेटा, वर्टिकली अपोजिट वाला, तो एम्प्लाइज एंगल मेरा कौन सा था, एस ओ पी की वैल्यू एक सौ पाँच डिग्री हो जाएगी। I hope आपको खुद से ही आ गया था क्वेश्चन, और जिनको नहीं आया था देखते देखते उन लोगों को समझ में आई करना क्या है बेसिकली, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को आप पॉज कर लीजिए जिनका आंसर नहीं आया था, और इस क्वेश्चन को एक बार खुद से आप लोग सॉल्व कर लीजिए। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहले तो next question is proof of complete angle. Complete angle क्या होता है, मतलब ये ऐसे जाके पूरा गोल घूम के आना। देखो जैसे ये आप लोग बोलते हैं ना, ये सॉरी, ये देखिए ये अक्यूट एंगल था, ये ऑब्ट्यूस एंगल था, ये राइट एंगल था, ये लीनियर ऐसे, ये स्ट्रेट एंगल था। अगर मान लो ये और दूसरा आर्म भी उसी के ऊपर, तो ये पूरा का पूरा जो एंगल रहता है इसे बोलते हैं अपन लोग कंप्लीट एंगल। कंप्लीट एंगल 360 डिग्री होता है, ठीक है। तो ये उसी का प्रूफ है। क्वेश्चन क्या है, in the given figure OP, OP कहाँ है भाई, OP O Q O R O S, O P O Q O R O S, ये पी होना चाहिए था, ठीक है ना, ये पी था, सॉरी ये पी था, हाँ। Are four rays prove that angle P O Q plus angle Q O R plus angle R O S plus angle P O S is equal to 360 degree, ठीक है। ये क्वेश्चन है, एक बार पहले पॉज करके क्वेश्चन को लिख लो बेटा आप लोग। चलो अब मुझे गिवन में तो ऐसा कुछ मैथमेटिकल है नहीं, मेरा जो टू प्रूव है वो लिख देता हूँ मैं, angle P O Q plus angle Q O R plus angle R O S plus angle P O S equal to 360 degree मुझे दिया गया है, ठीक है, यानी पूछा गया। अब देखो बेटा, इसमें ना मैं कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ। सर क्या कंस्ट्रक्शन है, ये देखिए, मैं ये इसको ऐसा एक्सटेंड कर रहा हूँ उल्टे डायरेक्शन में, इसको कुछ भी नाम मैं एम दे देता हूँ मान लो, ठीक है ना। तो बेटा अब जो कंस्ट्रक्शन किया है मैंने वो लिखना पड़ेगा, और कंस्ट्रक्शन ऐसा लिखना पड़ेगा कि मान लो पहले विदाउट कंस्ट्रक्शन मैंने आपको फिगर दिखाया था, फिर आँखें बंद की, अब मैंने चीज़ें बोला आपको कि आप ऐसा करो तो आपके दिमाग में डायग्राम समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। देखो कंस्ट्रक्शन कैसा लिखा मैंने, extend Q O on direction of O till M, मतलब देखो क्यू ओ जो मेरा लाइन सेगमेंट थी ये, इसको मैंने एक्सटेंड किया है कहाँ पे, ओ के डायरेक्शन में, कहाँ तक है, एम तक है, एम कोई भी रैंडम पॉइंट है मेरा, चलो ठीक है, टिल एम, ठीक है। अब देखो, अब सोल्यूशन देखो, सोल्यूशन पे ध्यान दो, क्या मेरा ये एंगल प्लस ये एंगल 180 डिग्री होने वाला है क्या, देख लेते हैं। Angle Q O R plus Q O A, sorry R नहीं है, क्यू ओ पी है, Q O P plus angle P O M equals to 180 degree होगा। सर क्यों, ये दो एंगल से ऑन इस पे, तो लीनियर पैराक्सियम, लीनियर पैर एक्सियम के कारण, ठीक है। इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 मार्क, अच्छा आपको दिख नहीं रहा हूँ, मैंने इसको इक्वेशन नंबर 1 मार्क कर दिया है, ठीक है। अब बेटा आप नीचे देखो, ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल 180 डिग्री हो जाएगा। क्यों बेटा, अब ये लीनियर पेयर मत बोल देना बेटा, पेयर मतलब दो ही होता है, ये तीन एंगल्स है, all the three angles are on the straight line, तो इसे बोलते हैं एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब देखिए angle M O S plus angle S O R plus angle R O Q equals R O Q is equals to 180 degree. क्यों sir, angles on straight line है, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। इसको मैंने इक्वेशन नंबर 2 बोल दिया। अब मैं इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को ऐड कर रहा हूँ। देखिए इक्वेशन 1 प्लस इक्वेशन 2 से मेरा क्या बनने वाला है, इक्वेशन 1 क्या थी, Q O P plus angle P O M था मेरा, ठीक है, plus angle M O S plus angle S O R plus angle R O Q. L H S अगर ऐड हुआ तो मेरा आर एच एस भी ऐड हो गए, equals to 180 degree plus 180 degree, ठीक है। अब बेटा देखो ये P O M plus M O S, ये दोनों एडजेसेंट एंगल है, P O M plus angle M O S, क्या मिला के ये पूरा का पूरा एंगल बनने वाले हैं। तो उन दोनों के बदले मैंने अब क्या लिख दिया है, पी ओ एम और एम ओ एस के बदले मैंने लिख दिया है ये वाला एंगल, कौन सा वाला, P O S angle, angle P O S, ठीक है। बचे तो वैसे ही मेरा एंगल क्यू ओ पी, ये देखिए ये दोनों के बदले मैंने ये वाला लिखा है, ठीक है, plus angle S O R plus angle R O Q equal to 360 degree. मुझे यही तो प्रूफ करना था, देखो मुझे वही प्रूफ करना था, P O Q plus Q O R, देखो P O Q plus Q O R plus R O S और P O S plus R O S plus P O S equal to three sixty degree. हो गया प्रूफ, तो ये हो गया हेंस प्रूफ, खत्म। देखो अगेन अब अगली बार से आपको कंप्लीट एंगल प्रूफ नहीं करना पड़ेगा, ये सिर्फ कंप्लीट एंगल को प्रूफ करने का तरीका था। अगली बार आप कंप्लीट एंगल को डायरेक्टली यूज कर पाओगे। समझा ये चीज़ क्या हुई है? हम्म, चलो फट से ये क्वेश्चन को भी खुद से सॉल्व कर लो, पॉज करके बच्चा। कंस्ट्रक्शन प्रॉपर ही लिखना जो ग्रीन में लिखा है मैंने, ठीक है। चलो पॉज करो इसको और सॉल्व कर लो। चलो नेक्स्ट इस पे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन सिंपल है वाला, ठीक है। क्वेश्चन देखो, in the given figure line X Y and M N intersect at O, ठीक है। If angle P O Y equal to 90 degree, देखिए ये आप लोगों को पता होगा ये 90 डिग्री को ऐसा दिखाया जाता है, ठीक है। अगर नहीं समझ में आता है मैं 90 डिग्री लिख दूँ, आपको लिखना है तो। और ए इज टू बी की वैल्यू टू इज टू थ्री दिया हुआ है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ एंगल 3 निकालना है, ठीक है। तो अब जो गिवन है वो लिखो, टू फाइंड या टू प्रूफ जो है वो लिखो, और सोल्यूशन एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करो, मजा आएगा बेटा, ठीक है। तो इसको करो एक बार पॉज, क्वेश्चन लिख के सबको चीज़ें करने की कोशिश कर लो एक बार। चलिए गिवन में मुझे है एंगल पी ओ वाई की वैल्यू 90 डिग्री और दूसरी चीज़ है ए इज टू बी की वैल्यू टू इज टू थ्री, ठीक है। और टू फाइंड है मेरा सी, सी एन है एक्स ओ एन, ठीक है। अब सोल्यूशन देख लीजिए बेटा, पहले तो देखो क्या ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल 180 डिग्री होने वाला है मेरा वैसे, हाँ ठीक है, तो वहाँ पे यूज़ करूँगा। बट मुझे तो पता है ए और बी का रिलेशन कितना है, टू इज टू थ्री है। देखिए A is to B equal to two is to three दिया हुआ है, तो ए को टू एक्स और बी को थ्री एक्स लूँगा। A is to B equal to two is to three, ये मुझे गिवन है। तो इम्प्लाइज ए की वैल्यू मैंने टू एक्स मान ली और बी की वैल्यू मैंने थ्री एक्स मान ली। चलो ठीक है सर। अब देखिए angle P O Y plus angle P O M plus angle M O X is equal to one eighty degree होगा, एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन के कारण, एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन के कारण, ठीक है। अब देखिए पी ओ वाई की वैल्यू कितनी है, 90, पी ओ एम जो कि ए था जिसकी वैल्यू मेरी टू एक्स है, और एक्स एम ओ एक्स की वैल्यू जो कि बी थी जो कि थ्री एक्स है, is equal to one eighty. तो देखिए five x is equal to ninety degree हो गया मेरा, इंप्लाइज एक्स की वैल्यू कितनी हो गई मेरी, 18 डिग्री हो गई। जैसे एक्स 18 हो गया मतलब मेरा ए की वैल्यू कितनी आ गई, टू एक्स था, इन्हें थर्टी सिक्स डिग्री हो गई, और बी की वैल्यू कितनी थी, थ्री एक्स थी, मतलब 54 डिग्री हो चुकी है। चलिए यहाँ तक कुछ चलता, मुझे वो थोड़ी ढूंढना था, मुझे सी एंगल ढूंढना था। कई बच्चे बोलते हैं सर वो ए का वर्टिकली अपोजिट है ना, बेटा दो स्ट्रेट लाइन जब इंटरसेक्ट होती है तब वो वर्टिकली अपोजिट एंगल आता है, ये उसका वर्टिकली अपोजिट एंगल है ही नहीं। तो सर फिर ये कैसे सॉल्व करेंगे, ये भी देखो ना, ये, ये स्ट्रेट लाइन है, उसके ऊपर एक ये लाइन है, तो ये बी वाला एंगल और ये सी वाला एंगल लीनियर पेयर हो जाएगा। तुमको थोड़ा देखना पड़ेगा बेटा ज्योमेट्री में कभी भी, ठीक है सर। तो मैंने लिख दिया angle P O X plus angle X O N Angle P O X plus angle X O N is equal to 180 degree. क्यों? लीनियर पेयर एक्सियम। अब देखिए बेटा ये दो ही एंगल से इसलिए लीनियर पेयर बोला, वरना मेरे को एंगल ऑन स्ट्रेट लाइन बोलना पड़ता, ठीक है। अब एंगल पी ओ एक्स से लिख दिया मैंने भाई, ओ भाई पी ओ एक्स नहीं है वो, sorry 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 P O X गलत बोल दिया बेटा मैंने, it is M O X, my bad, ठीक है ना। अब देखिए एम ओ एक्स मतलब बी था, बी मतलब 54 डिग्रीज था मेरा, तो देखिए क्या हो गया 54 डिग्रीज प्लस एक्स ओ एन मतलब सी थी मेरी, इक्वल टू 180 डिग्री, तो सी की वैल्यू कितनी हो गई 126 डिग्री हो गई बेटा, मेरा आ गया सी की वैल्यू। देखिए कुछ भी नहीं किया हमने। अब देखो एक बार पूरा हमने क्या किया, पहले ए इज टू बी के लिए टू इज टू थ्री बताती मुझे, तो ए की वैल्यू टू एक्स हो गई, बी की वैल्यू थ्री एक्स हो गई, ये चीज़ तो बच्चा अच्छा जानता है। फिर ये तीनों एंगल्स क्योंकि स्ट्रेट लाइन पे तो सम 180 डिग्री होगा, तो उसको सॉल्व किया मैंने, तो मेरे एक्स की वैल्यू आई थी कितनी 18, तो ए की वैल्यू 36 और बी की वैल्यू 54 हो गई थी, ठीक है सर, ये हो गया। अब इसके बाद में ये एंगल प्लस ये एंगल 180 डिग्री हो गया, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन के ऊपर लाई करते हैं लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, तो ये plus C is equal to 180, तो सी के लिए 126 उससे आ गई थी, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन को करो पॉज और एक बार कर लो खुद से सॉल्व, अगर आपका पहले इसमें नहीं आया था तो। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। In the given figure lines A B and C D, ठीक है, यानी ए बी और सी डी लाइन्स है, इंटरसेक्ट एट ओ, बढ़िया है। इस बार angle A O C plus B O E, मतलब ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल 70 डिग्री दिया हुआ है, बेटा दोनों एंगल इक्वल नहीं कि 35 35 मान लो, हो सकता है एक 10 और दूसरा 60 हो, कुछ भी हो सकता है, मुझे पता नहीं है, ठीक है सर। और एंगल बी ओ डी की वैल्यू 40 डिग्री दी हुई है, तो बेटा ये मार्क करो, ऐसा 40 डिग्री दिया हुआ है, क्वेश्चन में मार्क नहीं है तो आप मार्क कर लो। आपको क्या क्या ढूंढना है, बी ओ ई ढूंढना है और रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई ढूंढना है। अगर रिफ्लेक्स एंगल ढूंढना नहीं है तो मैं बताऊंगा आपको, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। पहले आप लोग गिवन क्वेश्चन लिखो, डायग्राम बना लो, गिवन टू प्रूफ बोलो या टू फाइंड था, अभी आप लोगों को दो चीजें वो लिखो, सोल्यूशन जितना आप कर सकते हो एक बार करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। चलो यहाँ पे एक बार पॉज करो, इसको ट्राई कर लो। चलिए मेरा गिवन में क्या क्या है, मुझे गिवन है मुझे angle A O C plus angle B O E equal to 70 degree given है, ठीक है। Angle B O D 40 degree given है। टू फाइंड, नहीं दो चीज़ें थी, पहला क्या है एंगल बी ओ ई है, दूसरा क्या है रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई है, ठीक है। चलो अब देखो बेटा, मुझे पता है ये प्लस ये कितना होता है, दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है बेटा, ये 70 डिग्री दिया हुआ है, तो ये वाला एंगल को भी ऐड करूंगा तो एंगल ऑन स्ट्रेट लाइन बन जाएंगे, तो 180 डिग्री होना चाहिए था। सर नहीं समझा, देखो सोल्यूशन है, Angle A O C plus angle C O E plus angle E O B equals to 180 degree होगा, यानी ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल 180 डिग्री होगा। क्यों? Angles on straight line, straight line. अब देखो ए ओ सी और ई ओ बी या बी ओ ई तो मिला के कितना था मेरा 70 था, तो 70 plus angle C O E is equal to 180 degree होगा, which implies angle C O E की वैल्यू कितनी होगी बेटा मेरी 110 डिग्री होगी। ये मिल गया मुझे 110 डिग्री, ठीक है। मुझे क्या क्या पूछा आपने, बी ओ डी पूछा था, ए नहीं नहीं नहीं, मुझे क्या था बी ओ ई पूछा था, ठीक है। देखो अब ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल, अब ये तीनों एंगल्स मिला के 180 डिग्री होने वाला है मेरा, क्यों वही एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन, तो मैं वो लिखना शुरू कर देता हूँ। Sir angle C O E plus angle E O B plus angle B O D equals to 180 degree. वही सर ये एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन वाला रहेगा, आपको पूरा लिखना पड़ेगा। सी ओ ई की वैल्यू 110 है, ई ओ बी की या बी ओ ई की वैल्यू तो ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, तो बी ओ डी की मुझे गिवन है 40 इक्वल्स टू 180 हो गया ये, तो implies angle B O E मेरा ये देखो 150 था वहाँ जाएगा तो 30 डिग्री बचेगा। तो एंगल बी ओ ई मुझे कितना मिल गया बेटा, बी ओ ई मुझे मिल चुका है, ये है मेरा 30 डिग्री। मुझे एक वो चीज़ निकाल निकाल दिया, मुझे सी ओ ई का रिफ्लेक्स एंगल ढूंढना है। बेटा देखो अगर कभी ये एक एंगल है, मान लो ये है 80 डिग्री, बेटा इसका रिफ्लेक्स एंगल मतलब ये होता है, रिफ्लेक्स एंगल कभी 360 माइनस गिवन एंगल होता है। तो अगर ये 80 है तो रिफ्लेक्स एंगल होगा 360 माइनस 80, मतलब 280 डिग्री होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे क्या है वही चीज़, यहाँ पे बेटा वही चीज़ है मेरी सी ओ ई के साथ में, ये देखो एंगल सी ओ ई मेरा 110 डिग्री है, तो implies reflex angle C O E कितना होगा 360 माइनस ये जो गिवन एंगल रहेगा वो 110, मतलब हो जाएगा 250 डिग्री, खत्म। ये वाला आंसर भी आपका आ गया फट से, ठीक है। चलो ये वाले क्वेश्चन को भी आप लोग प्लीज पॉज करके एक बार सॉल्व कर लीजिए। चलिए अब last question for the day पे बढ़ते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, बट सिंपल सा है। आपको क्या दिया गया है, एंगल पी क्यू आर मतलब कि ये वाला एंगल और एंगल पी आर क्यू मतलब ये वाला एंगल दोनों इक्वल है। आपको एंगल पी क्यू एस और एंगल पी आर टी की कि वो दोनों इक्वल है, आपको बताना है। तो पहले तो आप गिवन लिख लो, गिवन क्या रहेगा, आप टू प्रूफ लिख लो, बस इतना कर लो, सोल्यूशन मैं बताता हूँ कैसे करना है, ठीक है। तो करो पॉज और इसको एक बार कर लो आप लोग इतना यहाँ तक है सॉल्व, यानी गिवन और टू प्रूफ लिखना लगेगा।
चलिए अब, अब बेटा देखो मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ एक तरीके से। बेटा इस तरीके को मैं नो ब्रेनर मेथड बोलता हूँ। सर क्या? No brainer method. बेटा ये कोई तरीका नहीं है कि आप लोगों का नाम है ऐसे पाइथागोरस थ्योरम जैसा कोई थ्योरम नहीं है, ये मेरा खुद का तरीका बनाया हुआ है। बेटा ये तरीके को यूज करके कई सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन सिंपल हो जाते हैं। तो आपने ब्रैकेट में पाइथागोरस थ्योरम जैसा लिखते हो वैसे ब्रैकेट में नो ब्रेनर मेथड मत लिखना बेटा, वैसा नहीं है। ये सिर्फ आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। हम आगे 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 एक लेक्चर पूरा बनाऊंगा जिसमें सिर्फ नो ब्रेनर के क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें सब डिफिकल्ट क्वेश्चन जो बच्चों को जमते नहीं वो फटाफट सॉल्व होना शुरू हो जाएंगे। और सिर्फ नाइन्थ में नहीं, आपको टेंथ में भी बहुत काम में आने वाला है। पहले अपन गिवन विवन लिख लेते हैं। हमारा गिवन क्या है, angle P Q R equal to angle P R Q. To proof क्या, angle P Q S equal to angle P R T, मुझे ये प्रूफ करना है। अब देखिए सोल्यूशन, आपको कोई दो एंगल्स अगर इक्वल इक्वल हो ना तो उन दोनों को कुछ ए ए या एक्स एक्स कुछ मान लो। तो देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल को मैं एक्स एक्स मान ले सकता हूँ। मैं लिख दिया let angle P Q R be equal to X. देखिए पी क्यू आर को अभी मैंने एक्स माना है, ठीक है, अभी तक ये एक्स प्रूफ हुआ नहीं है, मैं प्रूफ करता हूँ। Since angle P Q R equal to angle P R Q, ये तो मुझे गिवन था ना भाई लोग, तो इसके कारण मेरा पी आर क्यू भी implies angle P R Q भी तो मेरा एक्स हो जाएगा। ठीक है सर, ये भी एक्स हो गया। अब देखो, अब मैं ये एंगल की वैल्यू निकाल रहा हूँ, angle P Q R plus angle P Q S equal to one eighty degree होगा। वही अपना लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, ठीक है। कई लोग ऐसे सिर्फ लीनियर पेयर लिखते हैं, मैं लीनियर पेयर एक्सियम लिखता हूँ, चलो ठीक है जो भी है। तो देखिए x plus angle P Q S equal to one eighty degree हुआ, तो एंगल पी क्यू एस की वैल्यू वन एट्टी माइनस एक्स हो गई है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर वन मार्क किया। वैसे अब बच्चा लोग मैंने ये एंगल प्लस ये एंगल भी वन एट्टी होगा वो दिखा दिया। पी आर क्यू और P R T, angle P R Q plus angle P R T भी तो वन एट्टी डिग्री होगा। बेटा सेम रीजन क्या, लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, चलो ठीक है। अब देखिए अपना पी आर क्यू भी तो एक्स था, हमने ऊपर निकाल के दिखा देता है, X plus angle P R T one eighty degree हो जाएगा, तो implies angle P R T भी तो वन एट्टी माइनस एक्स होगा, ये टू। देखिए पी क्यू एस यानी कि ये वाले की वैल्यू भी वन एट्टी माइनस एक्स है, पी आर टी की वैल्यू भी वन एट्टी माइनस एक्स है, तो फ्रॉम वन एंड टू मैंने ये चीज़ प्रूव कर दिया, angle P Q S equals to angle P R T हो रहा है। मुझे यही चीज़ प्रूफ करनी थी। देखो क्या था मेरा क्वेश्चन? मुझे दिया गया था कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है, मुझे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल को इक्वल बताना था। कैसे बताया? मैंने बोला ये वाला एंगल को एक्स मान लो, ठीक है, तो अपने आप ये वाला एंगल भी एक्स बन गया, ठीक है। अब ये एंगल प्लस ये एंगल मेरा 180 डिग्री होगा, क्यों सर? लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, तो ये 180 माइनस एक्स हो गया। वैसे ये एंगल प्लस ये एंगल भी मेरा 180 होगा, क्यों सर? सेम लीनियर पेयर एक्सियम के कारण, तो मेरा ये वाला एंगल 180 माइनस एक्स हो गया। ये भी 180 माइनस एक्स, ये वाला भी एंगल 180 माइनस एक्स, दोनों एंगल इक्वल हो गए। वो चीज़ मैंने लिखा है यहाँ पे, ठीक है। देखो बेटा, कई बार ना आपको बोलना समझाना आता होगा पर लिखने में थोड़ा इशू आता होगा, इसलिए प्लीज़ ओरली ओरली नहीं होता है ज्योमेट्री, इसको प्लीज़ पॉज करो और ढंग से खुद से लिखो बच्चा लोग। चलिए, हो सकता है आज का लेक्चर थोड़ा टायरिंग हो, बट बेटा आपने बहुत सारे कंसेप्ट कवर कर लिए आज, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा होमवर्क तो नहीं है, होमवर्क कम ही है, बट प्लीज़ ये कंसेप्ट्स को आप लोग प्लीज़ अच्छे समझ के रखिए, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय गाइस।